Hello everyone, hello everybody, very good afternoon to all of you. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है BYJU'S Exam Prep में। मेरा नाम है अभिषेक सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर से इस उम्मीद के साथ कि फाइनली ये सेशन जो है वो कवर अप हो जाएगा। तो गाइज, सबसे पहली चीज की आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि फर्स्ट पार्ट जो हम लोगों ने कवर अप किया था वो थ्योरेटिकली कवर अप किया था, लेकिन इस सेशन में we are going to do with the help of the MCQs, यानी कि हम लोग एमसीक्यूज की मदद से सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, जो बाकी, बाकी के टॉपिक्स हैं, because MCQs जो है वो काफी प्रभावशाली होंगे और बहुत ही बेहतर तरीके से रिवीजन भी आपका हो जाएगा। ऑलराइट, तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। और सबसे पहली चीज कि इस सेशन में, राइट, इस सेशन में हम लोग एक के बाद एक टॉपिक से टोटल मिलाकर के 100 एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। जल्दी जल्दी करेंगे, फटाफट से करेंगे ताकि ज्यादा टाइम ना लगे। और एक चीज आपको और बताना चाहूंगा कि 8 मई को, है ना, जैसे ही एग्जाम के बाद आप देखेंगे तो 8 मई को संडे को 2:45 पर हम लोग एनालिसिस लेकर के आ रहे हैं। तैयार रहिएगा आप लोग हमारे एक्सपर्ट्स के साथ। So let us start with the first question. फटाफट से बताइए भाई, सभी लोग सबसे पहला क्वेश्चन का आंसर करिए जल्दी जल्दी। हम लोग आंसर करेंगे कि मध्य, राइट, इस युग के मध्य धातु का वेदों में बार बार उल्लेख मिलता है और यह युग ताम्र पाषाण युग के बाद आता है। कौन सा युग होगा ये? ताम्र पाषाण युग के बाद आने वाला होता है लौह युग। कौन सा? लौह युग। इस बारे में कल हम लोगों ने टाइमलाइन जब बना करके डिस्कस किया था, तब कल हम लोगों ने डिस्कस किया था। ठीक है, फिर आता है गंगा घाटी में चावल की खेती का सबसे पहला प्रमाण कहां पाया जाता है? तो गाइज इसका सही आंसर क्या होगा कि सबसे पहला प्रमाण गंगा घाटी में चावल की खेती का पाया जाता है लहुरा देवा। कहां पर? लहुरा देवा में पाया जाता है। ठीक है ना, लहुरा देवा में। होमो इरेक्टस यानी कि यानी कि सीधा चलने वाले मानव की खोपड़ी कौन से स्थान पर प्राप्त हुई है? तो नर्मदा घाटी में हथनौरा, होशंगाबाद, बघोर या बांसघाट। इसका सही जवाब क्या होगा? नर्मदा घाटी में हथनौरा। गाइज एकदम बिल्कुल तेजी से आप लोगों को आंसर करना है और हम लोगों को बिल्कुल रॉकेट की रफ्तार से 100 क्वेश्चंस को करना है अगले 2 घंटे में। ठीक है, कुत्तों को मानव अंत्येष्टि के साथ कहां दफनाया गया था? तो कुत्तों को मानव अंत्येष्टि के साथ यानी कि हम इसको कहते हैं पेट बरियल। क्या कहते हैं? पेट बरियल। और ये हमें कहां से मिला है? ये हमें जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड बुर्ज होम से मिला है। कहां से? बुर्ज होम से मिला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए। मुख्य रूप से धर्मनिरपेक्ष सभ्यता थी, धार्मिक तत्व मौजूद थे पर हावी नहीं थे, और भारत में वस्त्र निर्माण के लिए कपास का उपयोग किया जाता था। कल मैंने आपको क्लास में ये बात बताई थी, कल मतलब कि ट्यूसडे को बताई थी, और उसमें आई थिंक आप सभी को पता होगा कि धार्मिक तत्व तो मौजूद थे लेकिन हावी नहीं थे। ये बात है ना, ये बात ध्यान रखिएगा, बिल्कुल सही है, और ये भी बिल्कुल सही है, तो सी इसका सही जवाब होगा। कौन सा तथ्य सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं है? मिट्टी के बर्तन बनाना, मनके बनाना, देवताओं के रूप में प्राकृतिक शक्तियों की पूजा करना, ठीक है, जल भंडारण संरचनाएं या जानवरों का पालतू बनाना। तो ध्यान रखिएगा, ये किसकी पूजा करते थे? ये प्रकृति की पूजा करते थे, प्रकृति, ना कि ना कि प्राकृतिक शक्तियों की। दोनों में अंतर होता है, ठीक है ना। तो प्राकृतिक शक्ति जैसे कि जैसे कि जल, जैसे कि वायु, जैसे कि सूर्य, जैसे कि अग्नि, इनकी पूजा वेद में है ना, वैदिक काल में की जाती थी। कब की जाती थी? वैदिक काल में। तो आंसर ऑप्शन बी होगा। कौन वैदिक काल में पुलिस अधिकारी होता था? मतलब कि को, कौन ऐसा था जिसका काम क्या था? जिसका काम था पणी, यानी कि पशु चोरों को पकड़ना। तो पणी को पकड़ना किसका काम रहता था भाई? पणी को पकड़ना जो है ये जीव ग्रीभा का काम रहता था। किसका काम रहता था? जीव ग्रीभा, राइट, जीव ग्रीभा का काम रहता था। आप बताइएगा इसमें से कौन सा युग्म सही सुमेलित है, यानी कि करेक्टली मैच किया गया है। करेक्टली मैच कौन सा किया गया है? बदायूनी अकबरनामा, अबुल फजल आईने अकबरी, अब्दुल हमीद लाहौरी तबकात अकबरी, निजामुद्दीन अहमद बादशाहनामा। तो गाइज ध्यान रखिएगा कि यहां पर सही मैच किया जाने वाला आंसर कौन सा है, तो ये है ऑप्शन नंबर बी, आईने Akbari, written by Abul Fazl, written by Fazl, ठीक है ना। बाकी अगर आप देखेंगे तो अब्दुल हमीद लाहौरी ने बादशाहनामा लिखा है और निजामुद्दीन अहमद ने जो है वो है ना तबकाते अमीरी लिखा है, ठीक है।
ऑल राइट, आगे बढ़ते हैं। दिए गए युग्मों पर विचार करना है। भेषज प्राचीन चिकित्सक, कंथक, ठीक है ना, घोड़े का, एक घोड़े का, है ना, एक घोड़े का, एक घोड़े का प्राचीन नाम, क्षुद्रक एक प्राचीन योद्धा जनजाति, ठीक है। तो इसमें सही सुमेलित कौन सा होगा भाई? तो ध्यान रखिएगा सही सुमेलित कौन सा होगा? भेषज प्राचीन चिकित्सक सही सुमेलित है। कंथक एक घोड़े का प्राचीन नाम, किसके घोड़े का? हम लोगों ने अभी ट्यूसडे को डिस्कस किया था, गौतम बुद्ध के घोड़े का, गौतम बुद्ध के घोड़े का नाम था ये, ठीक है ना। क्षुद्रक, लेकिन ध्यान रखिएगा क्षुद्रक जो है दरअसल में ये खुद्दक, खुद्दक या क्षुद्रक जो है ये प्राचीन योद्धा जनजाति नहीं होते थे, नहीं होते थे, ध्यान रखिएगा। तो इसमें आंसर ऑप्शन बी होगा, ऑप्शन बी होगा। स्वराट शब्द इसमें से किसका संकेत करता है? महाजनपद युग में स्वराट, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन के तौर पर पूछा जा सकता है भाई। स्वराट शब्द जो है वो किसका संकेत करता है? उत्तरी राज्य का राजा, दक्षिणी का राजा, पूर्वी का राजा या पश्चिमी का राजा। तो ध्यान रखिएगा यहां पर अलग-अलग नाम यूज किए गए हैं, ठीक है ना, अलग-अलग नाम यूज किए गए हैं, विराट, स्वराट, ओके, और कह सकते हैं कि सम्राट, ठीक है ना, या फिर भोज, अलग-अलग नामों का प्रयोग किया गया है। पश्चिमी साम्राज्य के राजा को स्वराट कहा जाता था, ठीक है ना, स्वराट। कुणिका और सैन्य शब्दों का सही मतलब क्या है? कल मतलब पिछली क्लास में आपने डिस्कस किया था इसको। कुणिका और सैन्य शब्दों का सही मतलब क्या है भाई? किसकी उपाधियां हैं ये? तो याद रखिएगा ये जो है हर्यंक है ना, ये जो है हर्यंक शासकों के, हर्यंक शासकों के नाम हैं, ठीक है ना, हर्यंक शासकों के नाम है कुणिका और राइट सेनीय, कुणिका और सेनीय, ठीक है। तो आई थिंक आप सभी लोगों को क्लियर होगा ये। कुणिका किसका नाम था भाई? कुणिका जो है ध्यान रखिएगा कुणिक अजात शत्रु को कहा जाता था, है ना। कुणिक किसको कहा जाता था? अजात शत्रु को कहा जाता था। और सेनीय किसे कहा जाता था? बिंबिसार को कहा जाता था, ठीक है ना, बिंबिसार को। ना निम्नलिखित में से कौन सी जगह, कौन सा स्थल जो है ये औरंगाबाद में स्थित है? तो आपको बताना है शाहजहां का मकबरा, औरंगजेब की रानी का मकबरा, अकबर का मकबरा, बाबर का मकबरा। तो गाइज इसका सही जवाब क्या होगा? Option number B, Rafia ud Durrani, right, Rafia ud Durrani या रबिया उद दुरानी का मकबरा, औरंगजेब की वाइफ जिसका एक और नाम है बीबी का मकबरा, बीबी का मकबरा। कल्चर से जुड़े हुए क्वेश्चंस में ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। तो बताइए सभी फटाफट से इस क्वेश्चन का सही आंसर। कल्चर से जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन है, हालांकि इस पर से देखो ये प्रश्न जो है आपको मैंने दिया है, लेकिन इसमें से दो तीन प्रश्न बन सकते हैं। जैसे कि एक सिंपल सा प्रश्न बनेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा स्तूप गौतम बुद्ध के पहले उपदेश से संबंधित है। आपको बताया था मैंने कि उसका आंसर क्या होगा, धमेख स्तूप होगा। क्या होगा? धमेख स्तूप होगा। इसका जवाब दीजिए। चौखंडी स्तूप बुद्ध के प्रथम उपदेश के स्थान से संबंधित है। स्तूप बौद्ध धर्म से संबंधित धन्य आत्माओं के, है ना, धन्य आत्माओं के आ, स्मारकों पर, है ना, स्मारकों को इंगित करता है। स्तूप परंपरा की शुरुआत अशोक के समय में हुई। तो गाइस ध्यान रखिएगा, इसका जवाब होगा option number B two only, सिर्फ दूसरा सही है। क्यों भला? क्योंकि इसका चौखंडी के बजाय होगा धमेख, धमेख। और ये अशोक अशोक के समय में स्तूप परंपरा की शुरुआत नहीं होती है। स्तूप परंपरा काफी काफी प्राचीन है। अच्छा, बिहार में आप लोगों के लिए सवाल है कि बिहार में किस जगह पर, बिहार में कौन से स्थान पर विश्व शांति, राइट, विश्व शांति स्तूप स्थित है? बताइए सर, बिहार में कहां पर विश्व शांति स्तूप है? बताइए, फटाफट बताइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मौर्य प्रशासन के बारे में निम्नलिखित पर विचार करें कि तीर्थ और आयुक्त मंत्रालयों और विभागों के सर्वोच्च अधिकारी हुआ करते थे। कंटक शोधन हाथी बटालियन के प्रभारी अधिकारी हुआ करते थे, ठीक है ना। तो बताइए फटाफट से इसमें से कौन सा सही है इन चारों में से। तो गाइस इन चारों में से सबसे सही उत्तर क्या होगा? दरअसल में दोनों ही गलत हैं। तीर्थ जो है ये मंत्रालय का अधिकारी नहीं होता था, बल्कि तीर्थ मंत्रालय मंत्रालय को ही कहा जाता था, मंत्रालय को ही तीर्थ कहा जाता था, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। ऑलराइट, तो राजगीर जवाब देने वाले बहुत सारे बच्चे हैं, चंद्रा, सुगंधा एंड शीला, ने, शीला ने कहा बोध गया, बिल्कुल, तो राजगीर होना चाहिए, है ना। इसका आंसर ऑप्शन डी होगा, क्योंकि कंटक शोधन हमने पढ़ा था। कंटक शोधन क्या था, अभी दो दिन पहले हमने पढ़ा था कि ये क्रिमिनल मामलों का, क्रिमिनल मामलों का कोर्ट होता था।
ठीक है ना, क्रिमिनल मामलों की अदालत। गुप्त शासन काल में सबसे, है ना, कौन सा शहर रेशमी कपड़े का सबसे अच्छा उत्पादक हुआ करता था? ठीक है ना, गुप्त शासन काल में कौन सा शहर रेशमी कपड़े का सबसे अच्छा उत्पादक हुआ करता था? पाटलिपुत्र, मुर्शिदाबाद, गाजीपुर या वाराणसी? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, है ना, वाराणसी। वाराणसी से रेशमी वस्त्रों का, है ना, वस्त्रों का निर्माण और निर्यात दोनों किए जाते थे, ठीक है ना। पाटलिपुत्र भी काफी मशहूर था, लेकिन पाटलिपुत्र रेशमी वस्त्रों के बजाय, रेशमी वस्त्रों के बजाय ये जो है, है ना, ये जो है सूती, है ना, वस्त्रों का केंद्र था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जनपद ईसा पूर्व छठी शताब्दी में गणतांत्रिक राज्य था? अंग, मगध, वज्जी, कोसल। गणतांत्रिक राज्य कौन सा था भाई? फटाफट बताइए जरा। गणतांत्रिक राज्य सिक्स सेंचुरी बीसी में, तो गाइस सबको पता है वज्जी या फिर वृज्जी, है ना, वृज्जी, जिसकी राजधानी क्या थी? राजधानी जिसकी थी वैशाली, बिहार में। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि विश्व के सबसे पुराने गणतंत्रों में से एक बिहार में एग्जिस्ट करता था? तो बिल्कुल सही कह सकते हैं ऐसा, ठीक है ना। निम्नलिखित मगध राजवंशों को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है भाई, नंद, शुंग, मौर्य, हर्यंक, ठीक है ना। तो इनको अगर अरेंज करना है तो कैसे अरेंज करेंगे, जल्दी जल्दी देखकर बताइए फटाफट से। सबसे पहले हर्यंक, उसके बाद उसके बाद फिर आते हैं यहां पर नंद, फिर आएंगे मौर्य और फिर आएंगे शुंग, ठीक है ना, फिर आएंगे शुंग। तो कोड कौन सा रहेगा? चार एक, ठीक है ना, तीन और दो। ऑलराइट, चार एक तीन और दो, तो डी इसका जवाब है। कौन सा बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बीच धार्मिक अंतरों में, है ना, कौन से एक अंतर नहीं था, बताइएगा जरा फटाफट से। तो जैन धर्म की तुलना में बौद्ध धर्म अहिंसा के सिद्धांत पर जोर देने में उदार था। जैन धर्म कठोर तपस्या में विश्वास करता था, लेकिन बौद्ध धर्म कठोर तपस्या को बेकार मानता था। बौद्ध धर्म के विपरीत जैन धर्म पुराने देवताओं की पूजा या ब्राह्मणों की सेवा से दूर नहीं हुआ था पूरी तरह, और बौद्ध धर्म एक स्थायी इकाई या अमर आत्मा को स्वीकार करता है, जैन धर्म नहीं करता है। तो गाइस ध्यान रखिएगा, डी, बौद्ध धर्म आत्मा को स्वीकार नहीं करता, जैन धर्म स्वीकार करता है। यहां पर उल्टा लिखा हुआ है। सुदर्शन झील के बारे में आपको बताना है कौन सा कथन जो है वो सही है। सुदर्शन झील कहां पड़ती है? सुदर्शन झील तो ध्यान रखिएगा गिरिनगर, गिरिनगर या गिरनार, गिरनार, ठीक है, गिरिनगर या गिरनार, तो उसमें ये लोकेशन लोकेटेड है सुदर्शन झील गुजरात में। निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के दौरान किया गया, राज्यपाल पुष्यगुप्त के द्वारा, बिल्कुल सही है। तुषाप के द्वारा झील पर बांध का निर्माण किया गया, यह भी सही है, ठीक है। पहला पुनर्निर्माण रुद्रदमन के द्वारा, रुद्रदमन के दौरान सुविशाख द्वारा किया गया और स्कंदगुप्त के दौरान चक्रपाली द्वारा किया गया, बिल्कुल सही है। तो गाइज डी इसका सही जवाब है। क्या है? डी इसका सही जवाब है। गुप्त काल के बारे में बात करते हैं। गुप्त काल जो है आप सभी जानते हैं कि आधुनिक भारतीय, है ना, आधुनिक भारतीय समाज में जो हिंदू धर्म से संबंधित मान्यताएं हैं उनमें से अधिकांश मान्यताएं कहां पर प्रारंभ हुई, कब प्रारंभ हुई? गुप्त काल में। मुझे सभी लोग बताएंगे कि बिहार में, है ना, बिहार में गुप्त काल का जो सबसे प्रमुख नगर था वो कौन सा था? बिहार में गुप्त काल का सबसे प्रमुख नगर कौन सा था? आंसर में बताइए सभी लोग फटाफट। बाकी इसका सही जवाब क्या होगा भाई? गुप्त काल में सूर्य पूजा एक महत्वपूर्ण विशेषता थी, बिल्कुल सही है। और सूर्य को समर्पित मुख्य रूप से दक्षिण भारत में मंदिर मौजूद थे। गाइज इसका होगा जवाब ऑप्शन बी, मुख्य रूप से दक्षिण भारत में मौजूद थे, ये गलत बात है। ये संपूर्ण भारत में, संपूर्ण भारत में मौजूद थे, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। अब बताइए जरा, यहां तक ये वाला टॉपिक भी हम लोग कवर कर चुके थे रिवीजन में, थ्योरेटिकल वाले, थ्योरी वाले रिवीजन में। थ्योरी वाले रिवीजन में ये टॉपिक कवर हो गया था, पवित्र बौद्ध पिटकों की सामग्री को इंगित करने वाले कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। विनय पिटक, मठवासियों के अनुशासन के नियम, अभिधम्म पिटक, बुद्ध की शिक्षाओं का दार्शनिक विकास, सुत्त पिटक, बुद्ध के पिछले जन्मों की कहानियां, जातक कहानियां, धम्मपद, सारनाथ के बुद्ध का मूल उपदेश। ठीक है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? बहुत बढ़िया। तो जितने लोगों ने पिछले सवाल में मैंने पूछा था कि पाटलिपुत्र के बारे में कि गुप्त काल में बिहार का सबसे बड़ा नगर कौन सा था, तो गाइस पाटलिपुत्र ही जवाब होगा सही। पाटलिपुत्र एक ऐसा शहर था जो गुप्त काल के बाद धीरे धीरे डिक्लाइन होना शुरू हो जाता है। गुप्त काल तक पाटलिपुत्र ही सबसे बड़ा शहर होता था।
ऑलराइट, तो यहां पर सही जवाब क्या होगा? यहां पर सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सुत्त पिटक, बुद्ध के पिछले जन्मों की कहानियां। दोस्तों सुत्त पिटक में जातक के बारे में कुछ नहीं बताया गया है। सुत्त पिटक में क्या बताया गया है हमने पढ़ा है, इसको आप लोगों को भूलना नहीं है। सुत्त पिटक में बताया गया है बुद्ध के, है ना, बुद्ध के उपदेशों का संकलन, बुद्ध के उपदेशों का संकलन, ठीक है ना, बुद्ध के उपदेशों का संकलन। इसी बात पर अगर देखें कि सबसे पहली बौद्ध संगीति कहां पर हुई थी, तो सबको पता होगा कि राजगीर में हुई थी। कहां हुई थी? राजगीर में। राजा कौन था? अजात शत्रु। दूसरी संगीति कहां हुई थी? तो वैशाली में हुई थी। वैशाली में राजा कौन था? कलाशोक, ठीक है। तीसरी कहां पर हुई थी? पाटलिपुत्र में। तो पाटलिपुत्र में उस वक्त रूलर कौन था? अशोक। तो गाइस बौद्ध धर्म से संबंधित ये सब तमाम चीजें, ये सब तमाम चीजें आप लोगों को बिहार के रेस्पेक्ट में स्पेशली ध्यान रखनी पड़ेंगी, क्योंकि बिहार की संस्कृति का बड़ा ही सुनहरा ये पन्ना माना जाता है, ठीक है ना। अध्यक्षों के नाम भी याद रखिएगा कि पहले में महाकश्यप थे, दूसरे में सर्वकामिनी थे, तीसरे में मोगलीपुत्र तिस्स हुआ करते थे, ठीक है ना। सिर्फ चौथा संगीति जो है वो कश्मीर में कुंडलवन में हुआ था, कनिष्क के समय हुआ था, जिसमें कि जो है वसुमित्र और अश्वघोष अध्यक्ष और उपाध्यक्ष क्रमशः हुआ करते थे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने के पहले एक बार फटाफट से सेशन को जरा शेयर कर दीजिएगा, लाइक वाइक कर दीजिएगा, समय निकाल करके एक दो सेकंड का। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना क्या होता था? शाही परिवार के उपयोग के लिए मस्जिद थी, अकबर का प्राइवेट प्रेयर चैम्बर था, वह हॉल था जिसमें कि अकबर ने विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ चर्चा की है, या वह कमरा था जिस जो अलग-अलग रईसों से संबंधित है। तो गाइज इसमें सही जवाब ऑप्शन सी होगा। अकबर ने विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ बैठकर चर्चा की, कहां? इबादत खाना में, इबादत खाना में, ठीक है ना। इबादत खाना कहां पर है भाई? फतेहपुर सीकरी में है। ये कहां पर है? फतेहपुर सीकरी में है। ऑलराइट, नाउ किस मुगल अधिकारी ने हुमायूं को शेरशाह से चुनारगढ़ के किले पर कब्जा करने में मदद की? ठीक है ना, तो बताइए फटाफट से कि किस मुगल अधिकारी ने हुमायूं को शेरशाह के खिलाफ मुगल किले पर कब्जा करने में मदद की, सॉरी चुनार किले पर कब्जा करने में मदद की। बताइए सभी लोग फटाफट से आंसर। राइट, तो जल्दी जल्दी आंसर बताइए सभी लोग, इसका क्या होगा?
गाइस तो ध्यान रखिएगा, है ना, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। तो इसका सही आंसर क्या होगा भाई? इसका सही आंसर होगा, है ना, महाबत खान, ठीक है ठीक है। आई थिंक यहां पर है ना महाबत खान, सॉरी महाबत खान तो दूसरा था, महाबत खान दूसरा था, वो अकबर के टाइम पर था। ये दिलावर खान है, ठीक है ना, दिलावर खान है जो कि हुमायूं के टाइम पर रहेंगे, ठीक है ना। नाउ आंसर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक, पिछले प्रश्न का आंसर होगा दिलावर खान, ठीक है ना, दिलावर खान। गाइज अशपाल सर जुड़ चुके हैं, अशपाल सर का स्वागत करिए। बिल्कुल सर, बहुत बहुत नमस्कार सर, आपका स्वागत है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? धर्मपाल, गोपाल, देवपाल या देवराज? बताइए। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक का क्या नाम था? तो दोस्तों इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, धर्मपाल। क्या नाम होगा? धर्मपाल। अगर आपसे यह पूछा जाए कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय ये बौद्ध धर्म के, राइट है ना, बौद्ध धर्म के किस शाखा से संबंधित है, तो आप क्या बताएंगे? बौद्ध धर्म के किस शाखा से संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा कि ये बौद्ध धर्म के वज्रयान शाखा से संबंधित है। कौन से? वज्रयान शाखा से संबंधित है ना। अब बताना है आपको कि शिवाजी के शिवाजी के अष्टप्रधान के सदस्य जो विदेशी मामलों को देखते थे, ठीक है ना, जो विदेशी मामलों को देखते थे कौन थे भाई? पेशवा थे, सचिव थे, पंडित राव थे या सुमंत थे? बताइए फटाफट से आंसर करिए जल्दी जल्दी सभी लोग फटाफट कि जो विदेशी मामलों को देखते थे, फॉरेन अफेयर्स, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा यहां पर कि सचिव का रोल क्या रहता था? सचिव का रोल रहता था असिस्टेंस का। पेशवा जो है वो प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, पंडित राव जो है ये रिलीजियस एंडाउमेंट से रिलेटेड थे, और सुमंत जो है वो ये जो है है ना, फॉरेन पावर्स के साथ एक्सचेंज, है ना, फॉरेन पावर्स के साथ एक्सचेंज करते थे, कम्युनिकेशंस का एक्सचेंज करते थे। तो आंसर क्या होगा? ए नहीं होगा आंसर, बी नहीं होगा, सी नहीं, आंसर ऑप्शन डी होगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी होगा आंसर। मुगल बादशाहों में निम्नलिखित में से इस मकबरे के मध्य में गुंबद नहीं है। किसके मकबरे के बीच में गुंबद ही नहीं है? वाह वाह, ये बताइए जरा। बिहार पीएससी के ऐसे क्वेश्चंस आने की उम्मीद बहुत अधिक रहती है। जहांगीर का मकबरा, अकबर का मकबरा, शाहजहां का या औरंगजेब का मकबरा, किसके मध्य में या मध्य गुंबद में एब्सेंस देखा गया है? मकबरे में मध्य गुंबद नहीं है।
बताइए। तो गाइज इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, अकबर का मकबरा। कहां पर? प्रश्न अगर पूछा गया कि अकबर का मकबरा कहां पर है तो आप क्या कहेंगे? सिकंदरा में। कहां पर है? सिकंदरा में, ठीक है ना। कहां पर है? सिकंदरा में। किसने निर्मित करवाया? जहांगीर, राइट, जहांगीर ने पूर्ण करवाया, पूर्ण करवाया। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुर्रम ने अपने विद्रोह के बाद आत्मसमर्पण की शर्तों के पालन में किन दो पुत्रों को जहांगीर के दरबार में भेजा? ठीक है ना, किन दो पुत्रों को जहांगीर के दरबार में भेजा, बताइएगा। मुराद और शाहशुजा, मुराद औरंगजेब, शाहशुजा औरंगजेब, दारा औरंगजेब। बिल्कुल कुमारी पूजा जी, बौद्ध शैली में जो बना है अकबर के द्वारा बनवाया गया वो है पंचमहल, पंचमहल है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, पंचमहल है। बिल्कुल राजा राम ने खोदकर हड्डी जला दिया था। बहुत बढ़िया पूजा जी, बहुत बढ़िया, है ना। इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। नाउ मध्यकालीन भारत में मनसबदारी प्रणाली किसके लिए शुरू की गई थी? राजस्व संग्रह की सुविधा के लिए, धार्मिक सद्भाव सुनिश्चित करने के लिए, क्लीन एडमिनिस्ट्रेशन को प्रदान करने के लिए या सेना में भर्तियां करने के लिए। तो मनसबदारी प्रणाली जो है वो क्यों शुरू की गई थी? मनसबदारी प्रणाली क्यों शुरू की गई थी? तो ध्यान रखिएगा कि रेवेन्यू कलेक्शन के लिए तो ऑलरेडी सिस्टम हुआ करता था पहले से, धार्मिक सद्भाव का इससे कोई लेना देना नहीं था। स्वच्छ प्रशासन को यानी क्लीन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, ठीक है ना, क्लीन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए इसकी शुरुआत की गई थी या सेना में रिक्रूटमेंट के लिए शुरुआत की गई थी? तो जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। सेना में भर्तियां तो पहले भी हुआ करती थी जब मनसबदारी सिस्टम नहीं था, पर अकबर ने विशेषकर क्लीन एडमिनिस्ट्रेशन मतलब बिना किसी बिना किसी डिस्प्यूट, किसी विवाद के एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है ना, ये प्रदान करने के लिए, ये प्रदान करने के लिए अकबर ने शुरू किया था मुगलों के मध्य, ठीक है। किस मुगल सम्राट ने गुरु गोविंद सिंह को मुगल सेवा में शामिल किया? बहादुर शाह फर्स्ट, जहांदार शाह, फर्रुखसियर, मोहम्मद शाह। बताइए सर। गुरु गोविंद सिंह को मुगल सेवा में शामिल किया, उनको मनसब प्रदान किया गया किसके द्वारा? बताइए जरा फटाफट से। गुरु गोविंद सिंह को मनसब किसके द्वारा प्रदान किया गया? अगर सवाल ऐसा भी पूछा जाता है तो भी आपको वही जवाब देना है, और यह भी पूछा जाता है कि किसने उनको जागीर प्रदान की या किसने जो है उनको सेवा में लिया, तो भी आपको वही उत्तर देना है, ठीक है ना, वही उत्तर देना है। ऑलराइट, चलिए तो आंसर करिए फटाफट से दोस्तों। इसका सही जवाब होगा option number A, Bahadur Shah first.
बहादुर शाह फर्स्ट। तो गुरु गोविंद सिंह जो है वो लगभग एक वर्ष के लिए इस रूलर के अंडर में, मतलब एक जागीरदार की पोजीशन उनको ऑफर की गई थी। हालांकि ध्यान रखिएगा कि उनकी डेथ के बाद, उनकी डेथ के बाद जो है बाबा बंदा सिंह बहादुर, बाबा बंदा सिंह बहादुर, ठीक है ना, ये व्यक्ति जो हैं ये सम्राट, मुगल सम्राट के खिलाफ वापस से विद्रोह करते हैं और बैटल ऑफ लोहागढ़ जो है उसमें, है ना, उसमें निर्णायक रूप से फैसला हो जाता है, ठीक है ना। आगे चलते हैं। शेख मोइनुद्दीन, बख्तियार काकी और फरीदुद्दीन गंजे शकर, ये लोग कौन थे? सल्तनत काल के नेता थे, सैन्य लीडर्स थे, सल्तनत काल के चित्रकार थे, चिश्ती संत थे या सल्तनत दर के कवि थे? ये तीनों व्यक्ति कौन थे? जी बिल्कुल पूजा राय जी, मराठाओं को सरदेशमुखी कलेक्ट करने का, है ना, कलेक्ट करने का राइट दक्कन के छह प्रोविंसेस में दिया था बहादुर शाह फर्स्ट ने, और चौथ कलेक्शन का राइट लेकिन नहीं दिया था, जो कि कब मिलता है? जहांदार शाह के समय मिलता है। ठीक है पूजा राय जी, वेरी गुड। तो ये सब लोग कौन हुआ करते थे भाई? मोइनुद्दीन चिश्ती, बख्तियार काकी, फरीदुद्दीन गंजे शकर, ये सब चिश्ती संत हुआ करते थे। कौन हुआ करते थे? चिश्ती संत हुआ करते थे ना। औरंगजेब के शासनकाल में अंतिम वर्षों के दौरान मुगल प्रशासनिक ढांचे को जागीरदारी संकट का सामना करना पड़ा, ये कथन है। और कारण क्या है कि सीमित संख्या में जागीर लेकिन असीमित संख्या में मनसबदार जो जागीर के इच्छुक थे। ठीक है, तो इसमें सही जवाब क्या होगा? दोनों, है ना, दोनों जो हैं वो अलग-अलग रूप से भी सच हैं और सही व्याख्या भी है, सही व्याख्या भी है। हालांकि ऐसे क्वेश्चन बिहार पीएससी में शायद ही कभी देखने को मिलते हों, लेकिन क्योंकि यूपी में पूछा जाता है, हो सकता है एक आधी बिहार में भी पूछ लिया जाए इस तरीके का प्रश्न। तो ध्यान रखिएगा कि औरंगजेब के शासनकाल में जागीरदारी संकट एक महत्वपूर्ण वजह बन गई थी औरंगजेब के बाद मुगल वंश के डिक्लाइन यानी पतन होने में। ठीक है, चलिए इसका बताइए भाई, बत्तीसवां कौन सा मीर बख्शी का कार्य नहीं है? मीर बख्शी कौन था आप लोग जानते होंगे, उसी के आधार पर आपको बताना है। ठीक है ना, मीर बख्शी का काम कौन सा नहीं रहता था?
मनसबों की नियुक्ति के लिए सिफारिश करना, साम्राज्य की खुफिया सूचना एजेंसियों की रिपोर्ट इकट्ठा करना, दरबार में सम्राट के सामने रखना, इनकम और एक्सपेंडिचर के लिए रिस्पॉन्सिबल था, खालसा जागीर इनाम पर उसका कंट्रोल रहता था। गाइज इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी होगा। ये काम जो है वो दीवान या वजीर का रहता था, ना कि, है ना, ना कि मीर बख्शी का, ना कि मीर बख्शी का, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, ना कि मीर बख्शी का। ओके, नाउ हम्पी में विजयनगर के खंडहरों को 1800 में प्रकाश में कौन लाया? विजयनगर के खंडहर किसने किसने खोजे? Colonel Colin Mackenzie, sir John Shore, Andrew Fraser, John Marshall. सही जवाब बताइए सर, किसने खोजे विजयनगर के खंडहर को, किसने खोजा? ठीक है, तो भाई विजयनगर के खंडहरों को खोजने वाले व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि बल्कि कॉलिन मैकेंजी हुआ करते थे, राइट, जिन्होंने विजयनगर के खंडहरों को खोजा, ठीक है ना। नाउ अरब व्यापारी सुलेमान नौवीं शताब्दी में किस राज्य में भारत, किसके राज्य में भारत आया था? विजय सेन, मिहिर भोज, गोपाल, दंतीदुर्ग, ठीक है ना। तो बताइए फटाफट से सही जवाब क्या होगा। तो गाइस इसका सही जवाब होगा option number, option number B, Mihir Bhoj. किसके टाइम पर? मिहिर भोज के टाइम पर आया था। दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबे समय तक कौन सा राजवंश शासन करता है? गुलाम वंश, खिलजी राजवंश, तुगलक वंश या फिर लोधी? तो गाइस याद रखिएगा 1206 से लेकर के और 1290 तक, ठीक है ना, ये रहता है किसका? गुलाम वंश का। खिलजियों का रहता है 1290 से लेकर के 1320, 1320 से लेकर के और 1414 मान लीजिए कि किसका रहता है? तुगलक्स का। और लोधियों का रहता है कब से कब तक? 1451 से लेकर के, ठीक है ना, और 1526 तक, ठीक है ना। तो लगभग लगभग 100 वर्ष यानी कि 94 वर्ष तक जो है तुगलक राजवंश चलता है, ठीक है ना। आंसर ऑप्शन सी। मध्यकालीन, राइट, मध्यकालीन शासकों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अलाउद्दीन खिलजी ने सबसे पहले एक अलग आरिज, है ना, आरिज विभाग की स्थापना की।
आरिज विभाग की स्थापना की। बलबन ने अपनी सेना में घोड़ों की ब्रांडिंग की शुरुआत की, यानी घोड़ों के दागने की शुरुआत की। मोहम्मद बिन तुगलक के बाद उसके चाचा ने सेना में प्रवेश किया, ठीक है ना, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक के बाद उसके अंकल जो हैं वो मिलिट्री लीडर बन जाते हैं। या फिरोज तुगलक ने दासों का एक अलग विभाग स्थापित किया, तो डी इसका सही जवाब होगा। गाइस याद रखिएगा, फिरोज शाह तुगलक ने दीवाने बंदगान, है ना, दीवानी ए बंदगान, ये जो है स्टैब्लिश किया, option number D. Okay, next question, Delhi सल्तनत के संदर्भ में कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करें, ठीक है, व्यवस्थित करें। राजधानी का दिल्ली से देवगिरी में स्थानांतरण, दीवाने खैरात का निर्माण, फारसी त्योहार नौरोज की शुरुआत। इसमें से सबसे सही कौन सा है? आपका समय ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, बताइए सभी लोग फटाफट क्या आंसर होगा। गाइज इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है ना। ऑल राइट, अरे पूजा राय जी ने पिछले वाले क्वेश्चन का अच्छा सा एक्सप्लेनेशन भी दिया है, बहुत बढ़िया, कि दीवाने आरिज जो है वो सबसे पहले बलबन ने, इनफैक्ट ध्यान रखिएगा कि दीवाने आरिज और दीवाने वजारत, है ना, दीवाने आरिज और दीवाने वजारत नाम की दो मिनिस्ट्रीज, जिसमें कि आरिज में, आरिज में सेना और वजारत में, वजारत में रेवेन्यू, तो सेना और रेवेन्यू का जो सेपरेशन था वो बलबन ने किया था। और अलाउद्दीन खिलजी ने मार्केट से रिलेटेड और मेजरमेंट से रिलेटेड कई सारे डिपार्टमेंट्स, जैसे दीवाने मुस्तखराज हो गया या फिर दीवाने रियासत हो गया, इस प्रकार के डिपार्टमेंट्स अलाउद्दीन खिलजी ने स्टैब्लिश किए थे, ठीक है ना। दीवाने खैरात जो है ये फिरोज शाह तुगलक का रहता है, और दीवाने बंदगान भी फिरोज शाह तुगलक का रहता है। दीवाने आमिर कोही, दीवाने आमिर कोही ये मोहम्मद बिन तुगलक का रहता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। इसी प्रकार जो है वो आ, कह सकते हैं कि एक शफा खाना जो है, यानी कि द हॉस्पिटल जो स्टार्ट किए गए थे, है ना, दारुल शफा वगैरह, ये सब फिरोज शाह तुगलक के समय में किए गए थे, ठीक है ना। चलिए, कौन सा गलत सुमेलित है? कुतुब मीनार, ऐबक और इल्तुतमिश, ढाई दिन का झोपड़ा इब्राहिम लोधी, अलाई दरवाजा अलाउद्दीन खिलजी, लाल महल बलबन। बताइए। बिल्कुल चंद्रा जी, बलबन ने शुरू किया था नौरोज, बिल्कुल सही बात है, है ना। इसमें से गलत सुमेलित कौन सा है दोस्तों? तो इसमें से गलत सुमेलित है अढ़ाई दिन का झोपड़ा Ibrahim Lodi, B is the answer. क्यों? क्योंकि अढ़ाई दिन का झोपड़ा इसका निर्माण करवाया गया था ऐबक के द्वारा, ऐबक द्वारा, ठीक है ना। चांदी का टंका, चांदी का टका, दीवाने कोही, दारुल शफा, शहनाए मंडी, इसमें आपको करना है सही मैच। चांदी का टका किसने शुरू किया, ठीक है ना, वो बताना है। दीवाने कोही ये किसने शुरू किया ये भी बताना है, ठीक है। और उसके बाद फिर दारुल शफा, इसकी शुरुआत किसने की, you have to tell. Shahnai Mandi, तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। चांदी का टका थ्री इल्तुतमिश, दीवाने कोही फोर मोहम्मद तुगलक, दारुल शफा टू राइट फिरोज तुगलक, और ओके शहनाए मंडी वन अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, आंसर इज ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन मोहम्मद गोरी का गुलाम नहीं था भाई? ऐबक, शमसुद्दीन इल्तुतमिश, ताजुद्दीन यालदौज या इख्तियारुद्दीन बख्तियार खिलजी? बताइए सर, मोहम्मद गोरी का गुलाम इसमें से कौन नहीं था? ठीक है ना, सभी लोगों को बताना है फटाफट से। तो मोहम्मद गोरी का गुलाम इसमें से कौन नहीं था, तो ध्यान रखिएगा। और Shamsuddin Iltutmish is the right answer, right, Shamsuddin Iltutmish is the right answer, क्योंकि शमसुद्दीन इल्तुतमिश जो है ये किसका गुलाम था? ये ऐबक का गुलाम था, ऐबक का गुलाम था, ठीक है ना। देन मुक्ति वाहिनी का गठन बंगाली आबादी के द्वारा किसके नेतृत्व में किया गया था? मुक्ति वाहिनी का गठन बंगाली आबादी के द्वारा किसके लीडरशिप में किया गया था भाई? मीरा बहन, मुजीबुर रहमान, चारू मजुमदार, इनमें से कोई भी नहीं। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी मुजीबुर रहमान, जिनको कि बंग बंधु भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बंग बंधु शेख मुजीबुर रहमान, ठीक है, मुजीबुर रहमान। रही बात मीरा बेन और सरला बेन की, तो महात्मा गांधी से रिलेटेड हैं। चारू मजुमदार जो हैं, ठीक है ना, चारू मजुमदार नक्सलाइट मूवमेंट से रिलेटेड हैं, और बाकी तो option D is none of these. Okay now अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में ये किसने कहा कि यह न तो पहला है, न ही राष्ट्रीय है, न ही न ही स्वतंत्रता का युद्ध है? ये किसने कहा? तो ये कहने वाले थे आरसी मजुमदार।
आरसी मजूमदार, ठीक है। देन कलनौर को किसके स्थान के रूप में जाना जाता है? अकबर का जन्म स्थान, अकबर की सम्राट के रूप में घोषणा, हुमायूं का विवाह समारोह या उपरोक्त में से कोई नहीं। बताइए। कलनौर जो है, कलनौर, ठीक है ना, इसको किस स्थान के रूप में जाना जाता है भाई? तो ध्यान रखिएगा, अकबर का राज्याभिषेक जो होता है, अकबर का राज्याभिषेक जो होता है ये होता है कहां पर? कलनौर में। कहां पर? कलनौर में। तो सम्राट के रूप में बैरम खान ने डिक्लेयर कर दिया, उसका राजतिलक वगैरह करवा दिया। अकबर का जन्म स्थान कहां पर था? अमरकोट, अमरकोट सिंध में जो है, सिंध में, ठीक है ना। तो ये सब जो है that is the very important thing. गुलाब से गंध निकालने की तकनीक का आविष्कार किसने किया? अब ये बताइए जरा, that who invented the technique of extracting the scent from the rose. Guys इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, नूर जहां ने डिस्कवर किया, राइट, नूर जहां। ओके नाउ बिल्कुल बिल्कुल पूजा राजी सिंध के राजा के, है ना। बताइए, भारतीय राष्ट्रीय संघ का यानी इंडियन नेशनल एसोसिएशन का पहला अधिवेशन 1875 में बंबई में आयोजित किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन ने अठारह सौ तिरासी में पचासी में कांग्रेस अधिवेशन से पहले दो सत्र आयोजित किए थे, ठीक है। बताइए वाला, इसमें से सही जवाब कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, मतलब गलत नहीं, मतलब करेक्ट है, ठीक है ना। ओके अपूर्वा जी, नूर जहां की मॉम ने बिल्कुल सही बात है, लेकिन नहीं, बिल्कुल बिल्कुल नूर जहां की मदर ने किया था, ठीक है, बट उसमें ऑप्शन में आप देखिएगा जरा, असमत बेग का नाम कहीं पर नहीं दिख रहा है, इसलिए नूर जहां होगा करेक्ट आंसर, ठीक है ना। ये क्वेश्चन है, ये पीएससी में पूछे गए सवाल हैं दरअसल में, और उसमें नूर जहां को आंसर माना गया है, ठीक है ना। असमत बेग एग्जैक्ट आंसर खैर होगा, वो बात अलग है, ठीक है ना। बिल्कुल बिल्कुल अपूर्वा जी, बिल्कुल नूर जहां की मदर ने किया था, है ना। नाउ अब देखा जाए तो जहां तक बात है कि डिस्टिलेशन की शुरुआत किसने की, तो नूरजहां ने तो कतई नहीं करी होगी, नूरजहां की मदर ने भी, उसके पहले भी रहा होगा, बट हाँ सेंट उससे डेवलप करना ये एक अलग बात थी। इसमें कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है, तो करेक्ट स्टेटमेंट जो है ऑप्शन नंबर है ना बी, ओनली टू है, क्योंकि ये 1876 में है ना कोलकाता में हुआ था, ठीक है ना।
यूरोपीय सैनिकों के द्वारा, है ना, व्हाइट म्यूटिनी किसके दौरान की गई थी? व्हाइट म्यूटिनी किसके दौरान की गई थी आप लोगों को बताना है और फटाफट बताइए क्या होगा, सॉरी क्या होगा इसमें। व्हाइट म्यूटिनी, व्हाइट म्यूटिनी किसके दौरान की गई थी भाई? सब लोग जानते होंगे मेरे ख्याल से, एवरीवन, है ना। व्हाइट म्यूटिनी भाई आप लोगों ने सुना होगा दरअसल में कि जब लॉर्ड रिपन हुआ करते थे, है ना, लॉर्ड रिपन हुआ करते थे गवर्नर जनरल वायसराय, ठीक है ना, तो उस कंडीशन में, है ना, उस कंडीशन में क्या हुआ था कि लॉर्ड रिपन के वायसराय रहते अठारह सौ तिरासी में, है ना, अठारह सौ तिरासी में एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ था, ठीक है ना, जिसको कहा जाता है Albert bill controversy, Albert bill controversy, ठीक है ना। अल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी में जो लोअर कोर्ट के जजेस थे उनको भी, उन इंडियन जजेस को भी जो है यूरोपियन कन्विक्ट्स का या यूरोपियन अक्यूज का केस सुनने का अधिकार दिया गया था, तो जिसके विरोध में लोगों ने, खासकर ब्रिटिश और यूरोपियन जनता जो थी इंडिया में रहने वाली, उन लोगों ने विद्रोह कर दिया था, तो इनको वापस लेना पड़ा अपना कदम, ठीक है ना। ना इसे कहते हैं श्वेत विद्रोह। ना एमसी सीतलवाड़, बीएन राव और अल्लादी कृष्णस्वामी अय्यर किस पार्टी के विशेष सदस्य थे? Swaraj party, All India National Liberal Federation, Madras Labour Union और सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के स्थापक। बताइए। कुमारी पूरी डेली कितने क्वेश्चंस होते हैं? मैडम ये डेली वाले क्वेश्चंस तो नहीं है, ये दरअसल में जो बिहार पीएससी आ रहा है उसके लिए विशेष रूप से 100 क्वेश्चंस का एक पूरा सीरीज है, तो ये एक अलग सेशन है। बाकी डेली क्वेश्चंस जो होते हैं वो तो खैर अलग बात है, ठीक है ना। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी, ठीक है ना। देन ब्रिटिश भारत में शुद्धि आंदोलन के बारे में विचार करिए वही फटाफट से। यह एक सामाजिक राजनीतिक आंदोलन था जिसका उद्देश्य हिंदुओं के इस्लाम और ईसाई धर्म में धर्मांतरण को कम करना था। इसका उद्देश्य अन्य धर्मों से बहिष्कृत लोगों को हिंदू धर्म में परिवर्तित करके अस्पृश्यता की समाप्तता को समाप्त करना, ठीक है। तो शुद्धि आंदोलन के बारे में निम्नलिखित पर विचार करें, बताइए। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कि शुद्धि आंदोलन दरअसल में, है ना, शुद्धि आंदोलन दरअसल में क्या था कि, है ना, इसको अपन एक और नाम से कहते हैं जो आजकल कहा जाता है घर वापसी, है ना।
घर वापसी, ठीक है ना। तो घर वापसी में मतलब आप देखिएगा जरा, यानी कि इसमें है ना, इसमें जो है सोशियो पॉलिटिकल मूवमेंट जिससे कि हिंदुओं को इस्लाम और ईसाई में कन्वर्जन करने से रोका जा सके, तो ये सही है। और दूसरा जो है, जो अगर कन्वर्ट कर चुके हैं उनको वापस लाना है, तो ये भी सही है। यानी कि आंसर क्या होगा, ए और सी दोनों सही, ठीक है, दोनों सही। अलीगढ़ आंदोलन किसके लिए शुरू किया गया था? भारत में मुसलमानों की सामाजिक और शैक्षिक उन्नति के लिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का विरोध करने के लिए, अखिल, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग बनाने के लिए, वुड्स डिस्पैच द्वारा प्रस्तावित विश्वविद्यालय प्रणाली में सुधार के लिए। दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा? सबको मालूम है कि अलीगढ़ आंदोलन शुरू किया गया था भारत में, राइट, मुसलमानों की सामाजिक और शैक्षिक उन्नति के लिए। Okay, A is the answer. Okay, now now तो आई थिंक क्या बफरिंग वगैरह देखने को मिल रही है क्या? बीच बीच में अटक रहा है, फिर से शुरू हो गया। नाउ यंग बंगाल मूवमेंट ने क्या किया भाई? यंग बंगाल मूवमेंट में क्या था? पुरानी परंपराओं और पतनशील रीति रिवाजों पर हमला किया, महिलाओं के अधिकारों और उनकी शिक्षा की वकालत की, मूर्ति पूजा के खिलाफ बहस आयोजित की, या फिर सभी कुछ, उपरोक्त सभी कुछ किया। ठीक है ना, बताइएगा जरा कि यंग बंगाल मूवमेंट ने क्या किया, बताइए फटाफट से। यंग बंगाल मूवमेंट ने क्या किया इनमें से? ओके ओके ओके, वापस से बफरिंग शुरू हो गई।
ओके, तो गाइस यंग बंगाल मूवमेंट के लिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसमें सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, ऑल ऑफ द अबव। क्या होगा? All of the above. Okay, आप मुझे एक मिनट दीजिएगा, मैं इसमें चेंज करता हूं कुछ। ऑल राइट ऑल राइट, तो गाइस इसमें आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देवबंद आंदोलन का उद्देश्य क्या था? ठीक है ना, देवबंद आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो मुसलमानों के बीच पश्चिमी और तर्कसंगत विचारों का प्रचार करना, महिला केंद्रित सामाजिक सुधारों को बढ़ावा देना, ठीक है ना। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सही है, कौन सा सही है देवबंद आंदोलन के, राइट, देवबंद आंदोलन के बारे में कौन सा सही है ये आपको बताना है, ठीक है ना। तो गाइस इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर राइट, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना, यानी कि पश्चिमी और तर्कसंगत विचारों का प्रचार प्रसार करना ये भी नहीं था, और महिला केंद्रित सामाजिक सुधारों का बढ़ को बढ़ावा देना ये भी नहीं था, ठीक है ना। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, option number D. Okay, so that is the right, that is the right answer. Okay, now alright, so next question पर आते हैं भाई। इसमें ध्यान रखिएगा, फिफ्टी थर्ड क्वेश्चन है कि स्वामी विवेकानंद के विचारों के संदर्भ में कौन सा या कौन से सही हैं, ठीक है ना। उन्होंने वेदांत दर्शन की सर्वोच्चता का समर्थन किया, वह भारतीय राष्ट्रवाद के विचार और अवधारणा के खिलाफ थे, उन्होंने मूर्ति पूजा और धार्मिक आंकड़ों को देवता बनाने के विचार का विरोध किया, या उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा इसमें कि आपको सही आंसर करना है। कौन सा सही आंसर होगा भाई? उन्होंने, है ना, उन्होंने वेदांत दर्शन, ठीक है ना, वेदांत दर्शन की सर्वोच्चता का समर्थन किया, ये बात सही है स्वामी विवेकानंद के बारे में, ठीक है ना। गाइस मेक इट श्योर कि इसको आप लोग सही आंसर मार्क करें। ऑलराइट, ओके एवरीवन, ऑलराइट, इसमें आई थिंक अगर आप लोगों को नेक्स्ट क्वेश्चन दिख रहा होगा, अगर आप लोगों को नेक्स्ट क्वेश्चन दिख रहा होगा तो स्वामी विवेकानंद के विचारों के संदर्भ में कौन सा सही है हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। इसमें आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए होगा इसका सही जवाब। अब अगले पर आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन गलत सुमेलित है, ठीक है ना, निम्नलिखित में से कौन सा गलत सुमेलित है। पूजा जी फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन जो है वो आई थिंक गलत था, तो उसको मैंने मतलब, मतलब उसमें ऑप्शंस गलत थे, सो मैंने उसको उड़ा दिया, ठीक है ना। कौन सा गलत सुमेलित है ये आपको बताना है। Pitt's India act 1784, board of control to company मामलों का निर्देश, मार्गदर्शन और नियंत्रण, ठीक है ना, यानी कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना कंपनी मामलों का मार्गदर्शन और नियंत्रण करने के लिए, राइट, करने के लिए। 1813 का चार्टर अधिनियम भारत के साथ व्यापार का कंपनी का एकाधिकार समाप्त हो गया। 1833 का चार्टर अधिनियम भारत सरकार द्वारा लिया गया कंपनी का कर्ज, और 1853 में चार्टर अधिनियम कंपनी के मामलों को विनियमित करने के लिए, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा गलत सुमेलित है, कौन सा गलत सुमेलित है ये आपको बताना है। और आपका समय ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है आई थिंक, है ना, अच्छी तरीके से ना। बताइए फटाफट से इसमें सही जवाब क्या होगा, जल्दी जल्दी बताइए सब लोग। ऑलराइट, तो गाइस इसमें राइट आंसर क्या होगा भाई, ध्यान दिया, इसका सही जवाब होगा, राइट, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, कंपनी के मामलों को विनियमित करने के लिए। ऑप्शन नंबर डी में नहीं, अठारह सौ तिरपन का चार्टर बताया गया है, जबकि ये क्या होगा, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है ना, ओके, तो ये आपको बताना है ना।
ठीक है ना। चलिए, तो इसमें आपको बताना है कि सही जवाब कौन सा होगा। Option number D is the wrong answer, क्योंकि बाकी सारी बातें सही हैं। और इसमें अपन देखेंगे कि भाई जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया तो कंपनी के मामलों को मार्गदर्शन करने के लिए, नियंत्रण में लेने के लिए सब कुछ किया गया। और यहां पर 1833 का चार्टर एक्ट जो है वो भारत सरकार के द्वारा कंपनी के कर्जों को ट्रांसफर कर दिया गया, ठीक है ना। और 1853 में कंपनी के मामलों को विनियमित करने के लिए ये गड़बड़ है, ये गड़बड़ है, ध्यान रखेंगे, ठीक है ना, ये गड़बड़ है। ओके भाई मेरे, ए इज राइट। ए यहां पर पूछा गया है कि कौन सा गलत है, गलत सुमेलित है। राइट तो ए तो डेफिनेटली करेक्ट है, बी भी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है, डी गलत है, तो डी आंसर होगा, डी आंसर होगा, ठीक है ना। सर सैयद अहमद खान का भारत में मुसलमान शिक्षा के प्रसार में उल्लेखनीय योगदान था। वह सामाजिक सुधारों की पहल में निम्नलिखित में से किससे सहमत नहीं होंगे? ठीक है ना। पश्चिमी शिक्षा में विश्वास, महिलाओं की शिक्षा, तर्कवाद और विज्ञान के बजाय पारंपरिक शरिया रीति रिवाज के प्रकाश में कुरान की व्याख्या, वह उपरोक्त सभी से सहमत होंगे, ठीक है ना। तो गाइस इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा option number right, option number C, ठीक है ना, कि सर सैयद अहमद खान जो है वो शरिया के, है ना, पारंपरिक शरिया के बजाय जो है वो सहमत होंगे इससे कि साइंटिफिक एजुकेशन या साइंटिफिक तौर तरीकों से एजुकेशन जो है वो प्रोवाइड की जाए, ठीक है ना, वो प्रोवाइड की जाए। गॉट इट? तो ये होगा इसका सही जवाब, ठीक है। नाउ अगले क्वेश्चन पर आते हैं भाई सभी लोग कि निम्नलिखित में से सबसे पहले बनने वाला एसोसिएशन कौन सा था? British Indian Association, Bombay Association, Madras Mahajan Sabha या पूना सार्वजनिक सभा, ठीक है ना, पूना सार्वजनिक सभा। गाइस ध्यान रखिएगा, यहां पर बॉम्बे एसोसिएशन जो है इसको आप समझिएगा Bombay Native Association, Bombay Native Association होता है ये, ठीक है ना, बॉम्बे नेटिव एसोसिएशन रहेगा ये, ठीक है ना। गॉट इट एवरीवन? बताइए सभी लोग फटाफट से इसमें क्या होगा सही जवाब कि भाई बॉम्बे नेटिव एसोसिएशन पहले स्थापित हुआ या इंडियन नेशनल एसोसिएशन स्थापित हुआ, कौन सा आंसर सही होगा फटाफट बताइए।
तो गाइस ध्यान रखिएगा, इसमें जो सही जवाब होगा, ठीक है, इसमें जो सही जवाब होगा that will be that right, that will be option number A, okay, British Indian Association 1851 में इसकी इसकी स्थापना होगी, इसकी स्थापना हुई। बॉम्बे नेटिव एसोसिएशन अठारह सौ बावन में इसकी स्थापना की गई। मद्रास महाजन सभा अठारह सौ चौरासी में इसकी स्थापना की गई और पूना सार्वजनिक सभा ये 1870 के आसपास में स्थापित की गई, ठीक है ना। तो गाइज इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब option number option number A होगा, ठीक है ना। नाउ सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा स्थापित इंडियन एसोसिएशन का उद्देश्य क्या था? शिक्षित मध्यम वर्ग के विचारों का प्रतिनिधित्व करें, एकजुट समुदाय कार्रवाई करें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को आकार दें, उसकी स्थापना करें, विधायी कार्रवाई के माध्यम से संवैधानिक सुधारों की वकालत करें, या ब्रिटिश साम्राज्य पर विचार किया जा सके, ठीक है ना। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष हैं भाई? बदरुद्दीन तैयब जी, मुख्तार अहमद अंसारी, दिनशा एल्डूजी वाचा या मौलाना अबुल कलाम आजाद। तो गाइस सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा option number A Badruddin Tyabji. Option number A Badruddin Tyabji. वैसे आप सभी लोगों को मेरे ख्याल से पता होगा कि बदरुद्दीन तैयब जी जो हैं, ठीक है ना, बदरुद्दीन तैयब जी जो हैं ये एक बड़े ही मशहूर लॉयर हुआ करते थे बॉम्बे जो है प्रांत के, ठीक है ना, बॉम्बे प्रांत के। और इन्होंने दरअसल में, राइट, इन्होंने दरअसल में इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता, है ना, इंडियन नेशनल कांग्रेस की अध्यक्षता जो है ये उन्नीस सौ सत्ता, सॉरी, अठारह सौ सत्तासी के मेरे ख्याल से सेशन में की थी, ठीक है ना, अठारह सौ सत्तासी के सेशन में की थी। और अठारह सौ अट्ठासी में मेरे ख्याल से कांग्रेस का चौथा सेशन जब हुआ था, जिसके अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूल हुआ करते थे, जॉर्ज यूल हुआ करते थे। और वो सेशन हुआ था इलाहाबाद में। कहां पर हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था। तो पहले मुस्लिम और पहले जो है क्रिश्चियन या ब्रिटिश सदस्य के तौर पर कम क्रमशः नाम आता है बदरुद्दीन तैयब जी का और जॉर्ज यूल का नाम आता है, ठीक है ना। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है ना। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा option number option number A Badruddin Tyabji, अठारह सौ सतासी के मद्रास, ठीक है ना।
59 में आ जाते हैं हम लोग। 1925 के काकोरी षड्यंत्र मामले में सबूत के तौर पर पेश किया गया द रिवोल्यूशनरी शीर्षक वाला एक घोषणा पत्र किसके द्वारा लिखा गया था? ठीक है ना, किसके द्वारा लिखा गया था? तो आंसर बताइएगा इसका क्या होगा। तो आंसर सही होगा इसका ऑप्शन नंबर ए, सचिंद्रनाथ सान्याल के द्वारा लिखा गया था। ये वही सचिंद्रनाथ सान्याल हैं दोस्तों जो आगे चल करके एक और, है ना, एक और रचना करेंगे जिसका नाम रहेगा बंदी जीवन। बंदी जीवन, ठीक है ना, क्या नाम रहेगा? बंदी जीवन, ठीक है। तो आगे बढ़, अरे अजहर अंसारी जी, चेन्नई सत्रह सौ सतासी नहीं, चेन्नई अठारह सौ सतासी सर ना। कैलिकोस क्या हुआ करते थे भाई? भारत से निर्यात किया गया इंडिगो, भारत से निर्यात किया गया कपास, भारत से निर्यात किया गया कपड़ा, या भारत से निर्यात किए गए कीमती पत्थर। Right answer option number C होगा। कैलिकोस दरअसल में भारत से निर्यात किए गए, राइट, निर्यात किए गए कपड़े हुआ करते थे। ओके, क्या हुआ करते थे? कपड़े। ओके, नाउ औपनिवेशिक काल के निम्नलिखित में से कौन से क्रांतिकारी संगठन, गाइज ये थोड़ा अलग-अलग है, है ना, ये जो आपको इंग्लिश में क्वेश्चन दिख रहा है, you have to, uh, you have to answer this question, right, you have to answer this question. Okay, who is commonly known as navigator, निम्नलिखित में से किसे साधारणतया नेविगेटर के नाम से जाना जाता है? किसे नेविगेटर के नाम से जाना जाता है, ये आपको बताना है, ठीक है ना, ये आपको बताना है। और गाइज इसमें आपके पास अलग-अलग चॉइसेस हैं, ध्यान रखिएगा। नेविगेटर के नाम से किसे जाना जाता है? ओके एवरीवन, तो फटाफट से आंसर कर दीजिए भाई, who is the right answer. Navigator के नाम से किंग जॉन सेकेंड को, प्रिंस हेनरी को, किंग इनामल इमानुअल को, या फिर पोप अलेक्जेंडर सिक्स्थ को। Who is called as the navigator, बताइए, who is called as the navigator, किसे कहा जाता है नेविगेटर? तो गाइज इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा right option number, option number B, Prince Henry को कहा जाता है नेविगेटर। क्या कहा जाता है प्रिंस हेनरी को? नेविगेटर, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा इस चीज का। Now Prince Henry is called as the, ये प्राइस लिखा हुआ है क्या यार, ओह शिट, ये होगा प्रिंस हेनरी, ठीक है ना, प्रिंस हेनरी, ओके, नेविगेटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पूर्व स्वतंत्र इतिहास में या स्वतंत्रता पूर्व इतिहास के संदर्भ में कोमागाटा मारू क्या था? ठीक है ना, कोमागाटा मारू क्या था? तो ऑप्शंस दिए हुए हैं कि भारतीय स्टीमशिप था जो मुस्लिम यात्रियों को लेकर जापान के लिए रवाना हुई थी, जापानी स्टीमशिप थी जो पंजाब के प्रवासियों को लेकर कनाडा के लिए रवाना हुई थी, कनाडाई स्टीमशिप थी जो कि भारतीय मजदूरों को लेकर जापान के लिए रवाना हुई थी, ठीक है ना। और इसमें आपको बताना है कि यह एक भारतीय स्टीमशिप थी जो पंजाब से लेकर के कनाडा के लिए रवाना हुई थी। आंसर क्या होगा? जापानी स्टीमशिप जो पंजाब के अप्रवासियों को लेकर के कनाडा के लिए रवाना हुई थी, ठीक है ना, कनाडा के लिए रवाना हुई थी, ठीक है। तो दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे कि यहां पर है ना, यहां पर जो एक मेजर एपिसोड हुआ है, राइट, एक मेजर एपिसोड हुआ है जिसमें कि कनाडा के समुद्र तट पर उतरने नहीं दिया जाता है, राइट, ठीक है ना, उतरने नहीं दिया जाता है और वहां पर सैकड़ों पंजाबी जो हैं, सैकड़ों पंजाबी जो हैं उनको रोक करके रखा जाता है, वापस आते हैं और वापस आकर के क्या कर देते हैं, वापस आकर के आंदोलन कर देते हैं, ठीक है ना। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1906 में गठित अनुशीलन समिति ने प्रतिपादित किया, क्या प्रतिपादित किया? वही प्रशासनिक सुधार प्राप्त करने के लिए संवैधानिक तरीके, भारत में सामाजिक सुधार लाने के लिए ब्रिटिश समर्थन, भारत में ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के साधन के रूप में क्रांतिकारी हिंसा, ठीक है ना, और ब्रिटिश राज को भीतर से कमजोर करने के लिए परिषद प्रवेश का सिद्धांत। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। प्रिंस हेनरी जो है, है ना, मूल्य हेनरी लिखा हुआ है वहां पे। ऑलराइट, तो भारत में ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के लिए क्रांतिकारी हिंसा की जो है वकालत की किसने? अनुशीलन समिति ने वकालत की, ठीक है ना। हालांकि 1906-7 के आसपास जो है ये ढाका अनुशीलन समिति का गठन किया गया था, ढाका अनुशीलन का। असलियत में अनुशीलन समिति जो है वो 1902 में ही गठित हुई थी, ठीक है ना, गठित हुई थी। तो ये चीज आप सभी लोगों को क्लियर जो है वो रखना है ध्यान से, ठीक है ना, कि 1902 में और 1906 में अलग अलग अनुशीलन समितियां गठित हुई थी ना। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में ताशकंद का क्या महत्व है? भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना ताशकंद में हुई थी, ताशकंद से भारतीय राष्ट्रीय सेना की निगरानी की जाती थी, गोलमेज सम्मेलन ताशकंद में आयोजित किया गया था, या पंडित नेहरू और लॉर्ड इरविन के बीच ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे। गाइस आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। दरअसल में वर्ष 1920 में, राइट, वर्ष 1920 में भारत के कुछ कम्युनिस्ट नेताओं ने, राइट, भारत के कुछ कम्युनिस्ट नेताओं ने ताशकंद में एक समूह की स्थापना की थी, जिसको आगे चल करके आगे चल करके वर्ष 1925 में कानपुर में कानपुर में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना की जाएगी, ठीक है ना, ओके, की जाएगी, ठीक है। 1919 के लोगों की जलियांवाला बाग विधान, जलियांवाला बाग सभा का इरादा क्या था? वैसाखी समारोह में भाग लेना, रौलट सत्याग्रह की शुरुआत अमृतसर के साथ पहले आधार के रूप में करना करना, सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी और निर्वासन की निंदा करना, है ना, करना। ओके, तो बताइए आप इसमें से सही जवाब क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा right option number, right option number D. ध्यान रखिएगा कि रौलट सत्याग्रह को ऑलरेडी शुरू किया जा चुका था, रौलट सत्याग्रह तो ऑलरेडी शुरू किया जा चुका था, तो अमृतसर के साथ पहले आधार के रूप में शुरुआत करना बिल्कुल सही नहीं है। वैसाखी समारोह में भाग पहले ही ले चुके थे, वैसाखी से लौटते हुए, है ना, लौटते हुए वहां पर इकट्ठा हुए थे। तो जाहिर सी बात है कि शाम के चार बजे के आसपास ये घटनाक्रम देखने को मिलता है। और आंसर ऑप्शन नंबर तीन होगा, that is D, right, only three. Indian home rule movement की मांग क्या थी? ठीक है ना, इंडियन होम रूल कमेटी की मांग क्या थी? तो ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर भारत के लिए एक डोमिनियन की स्थिति, ब्रिटिश साम्राज्य से पूर्ण स्वतंत्रता, विधायी और कार्यकारी परिषदों में भारतीयों के लिए प्रवेश, भारत से ब्रिटिश साम्राज्य को उखाड़ फेंकना, ठीक है ना। इनमें से कौन सा सही जवाब होगा? दोस्तों ध्यान रखिएगा कि इनकी सबसे प्रमुख डिमांड थी ऑप्शन नंबर ए कि भारत को ब्रिटिश साम्राज्य के भीतर एक डोमिनियन की मान्यता तो कम से कम दे दी जाए, इतना तो कर ही दिया जाना चाहिए। ये इसकी सबसे प्रमुख डिमांड हुआ करती थी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं कि भारत में गांधी जी के द्वारा स्थापित प्रथम आश्रम कौन सा था? अहमदाबाद के पास कोचराब आश्रम, साबरमती आश, आ, साबरमती आश्रम, ठीक है, और खादी प्रतिष्ठान आश्रम और बारदोली तालुका आश्रम, ठीक है ना। तो गाइस इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा, कोचराब आश्रम जो है, that is the right answer. Okay, Kochrab Ashram is the right answer. Okay everyone, तो ये आप सभी लोगों को क्लियर होना चाहिए। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, राइट, स्वराज पार्टी का गठन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्यों द्वारा किया गया था, क्यों? प्रांतीय विधानसभा परिषदों के निर्वाचित होने में असमर्थ थे, ठीक है ना, दे जो है, है ना, वो लोग जो प्रांतीय विधान परिषदों के निर्वाचित होने में असमर्थ थे, वे लोग जो चौरी चौरा त्रासदी के जवाब में गांधी के असहयोग आंदोलन के निलंबन से सहमत नहीं थे, उसका विरोध करते थे, ठीक है। आईएनसी के ग्रामीण सुधार एजेंडे को मंजूरी नहीं दी, मतलब जिन्होंने कांग्रेस के ग्रामीण सुधार एजेंडे को मंजूरी नहीं दी उन्होंने स्वराज पार्टी का गठन किया, या जो प्रथम विश्व युद्ध में अंग्रेजों का समर्थन करने वाली भारतीय सेना के खिलाफ थे उन्होंने स्वराज पार्टी का गठन किया। तो क्वेश्चन नंबर 68 का राइट सही आंसर क्या होगा? Option number B, option number B इसका सही जवाब होगा, क्योंकि गांधी के आंदोलन को रद्द कर देने से जो है कांग्रेस के बहुत सारे व्यक्ति समर्थन में नहीं थे, बहुत सारे व्यक्ति नाराज थे, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने गठन किया किसका? Swaraj party, all India Congress Khilafat Swaraj party. अध्यक्ष कौन थे उसके? चितरंजन दास। सचिव कौन थे उसके? मोतीलाल नेहरू, ठीक है ना। और एक अन्य महत्वपूर्ण नेता कौन थे? विट्ठल भाई, विट्ठल भाई पटेल, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से प्रावधान भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधान थे? अखिल भारतीय संघ का प्रस्ताव रखा, बिल्कुल सही बात है। प्रांतीय स्तर पर द्वैध शासन को समाप्त करने का प्रावधान था, तो गाइस ध्यान रखिएगा डायआर्की को प्रोविंशियल लेवल पर खत्म करने का प्रावधान बिल्कुल सही है। वायसराय को अवशिष्ट शक्तियां प्रदान की, यानी residual powers given to viceroy, एकदम सही है। तो सही उत्तर कौन सा होगा इसमें? ऑप्शन नंबर डी, 1, 2 और 3 इसका सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से किस एक आकलन प्रणाली के तहत ब्रिटिश सरकार किसानों से किसानों से सीधे राजस्व वसूली करती थी? जमींदारी, रैयतवाड़ी, अन्नावाड़ी, देसाईवाड़ी। Guys answer option number B होगा, सभी को पता है भाई, रैयतवाड़ी जो है, है ना, रैयतवाड़ी, ओके, व्यवस्था, इसके अंतर्गत किसानों से, राइट, इसके अंतर्गत किसानों से जो है सीधा कवर किया जाता था, ठीक है ना। सदाकत आश्रम सेकंड था, देखिए इसमें साबरमती, राइट, साबरमती आश्रम जो है ये मेरे ख्याल से होना चाहिए था सेकंड, है ना, उसी को सेकंड मानेंगे ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? रॉलट एक्ट ने लोकप्रिय आक्रोश की लहर पैदा की, जलियांवाला बाग हत्याकांड का कांड का वजह बना, वजह बना, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया। Bhagat Singh Hindustan socialist republican association के संस्थापकों में से एक थे। कराची में कांग्रेस अधिवेशन ने गांधी इरविन पैक्ट का विरोध किया। तो दोस्तों डी इसका सही जवाब होगा, क्योंकि ध्यान रखिएगा कांग्रेस अधिवेशन में गांधी के, है ना, गांधी के इरविन के साथ समझौते का विरोध कांग्रेस ने नहीं किया, नहीं किया, ठीक है ना। तो right answer option number D होगा, सही नहीं है तो ऑप्शन डी सही नहीं है। कुछ प्रमुख राष्ट्रवादियों के विशिष्ट संगठन इस प्रकार थे: पीसी जोशी भारतीय communist party, NM Joshi all India trade union Congress या trade union federation, Surya Sen Indian Republican army, Subhash Chandra Bose भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक कट्टरपंथी अध्यक्ष, ठीक है। गाइज क्या होगा इसका सही से आंसर बताइए फटाफट से। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। दरअसल में Indian Republican Army, All India Trade Union Federation, PC Joshi, all Communist Party, बिल्कुल सही है, सारे के सारे, सारे के सारे सही हैं, याद कर लीजिएगा एज इट इज ना। भारत में औपनिवेशिक काल के दौरान व्हिटली कमीशन का उद्देश्य क्या था? Whitley commission, guys Whitley commission का उद्देश्य इसमें क्या था भाई? राजनीतिक सुधारों के लिए भारत की फिटनेस की समीक्षा करने के लिए, श्रम की स्थितियों पर रिपोर्ट करने के लिए, सिफारिशें करने के लिए, भारत के लिए वित्तीय सुधारों की योजना तैयार करने के लिए, या भारत में सिविल सिविल सेवाओं के लिए एक व्यापक योजना विकसित करने के लिए। सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। तो व्हिटली आयोग को जो है रॉयल इंडियन लेबर कमीशन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना, इसको इस नाम से भी जाना जाता है। तो royal commission on the labour या royal commission on the Indian labour, ये इसका सही जवाब होगा, ठीक है ना, इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन फरवरी 1918 में उत्तर प्रदेश किसान सभा या यूनाइटेड प्रोविंसेस, है ना, ये रहेगा यूनाइटेड प्रोविंसेस किसान सभा, ठीक है, या संयुक्त प्रांत, संयुक्त प्रांत किसान सभा के गठन से नहीं जुड़ा था? इंद्र नारायण द्विवेदी, गौरी शंकर मिश्रा, जवाहरलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय। तो गाइस ध्यान रखिएगा आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू, क्योंकि क्योंकि जवाहरलाल नेहरू का संबंध रहेगा किससे? अवध किसान सभा से। किससे? अवध किसान सभा से।
ठीक है ना, जिसके कनेक्शन में कौन रहेंगे? बाबा रामचंद्र, ठीक है ना, ओके, बाबा रामचंद्र और जवाहरलाल नेहरू और गोविंद बल्लभ पंत वगैरह सब इसमें शामिल रहेंगे। निम्नलिखित में से कौन मुख्य रूप से साम्यवादी विचारधारा से जुड़ा है या जुड़ा था? तो ध्यान रखिएगा, Kirti Kisan party, labour Swaraj party. तो गाइस इसका आंसर क्या होगा? सी, ए और दो दोनों, बोथ। कीर्ति किसान पार्टी है ना या लेबर स्वराज पार्टी दरअसल में कुछ और नहीं बल्कि peasants peasants and workers party of India, इनके शुरुआती नाम के तौर पर, है ना, इनके शुरुआती नाम के तौर पर पंजाब में और बॉम्बे में, ठीक है ना, ये नाम रहते थे, कीर्ति स्वराज किसान पार्टी और लेबर स्वराज पार्टी। तो ये नाम आप लोगों को ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ड्रेन थ्योरी के संस्थापक कौन थे जिन्होंने भारत से इंग्लैंड में धन की निरंतर निकासी को उजागर किया? Drain theory, drain of wealth theory, drain of wealth theory, ठीक है। तो एस एन बनर्जी यानी सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी या मोहनदास करमचंद गांधी। सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, दादा भाई नौरोजी। क्या होगा? दादा भाई नौरोजी। दोस्तों ध्यान रखिएगा, दादा भाई नौरोजी जो है वो पहले ऐसे व्यक्ति थे कि जिन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था poverty and un British rule in India, poverty and un British rule in India. और जिस किताब की रचना कब की गई थी? वर्ष वर्ष 1901 में रचना की गई थी, ठीक है ना, poverty and un British rule in India. And इस किताब की रचना के बाद जाकर के काफी जो है विचार विमर्श किए गए इस पर, और भी कई सारे विद्वानों ने इस पर लिखा है, जिसमें से प्रमुख रूप से आरसी राइट कह सकते हैं आरसी दत्ता या फिर जी सुब्रमण्य अय्यर हैं या जीएस अय्यर जिनको कहा जाएगा, महादेव गोविंद रानाडे हैं। तो इन लोगों ने इस पर काफी सारा कुछ लिखा है, पर सबसे बेहतरीन जो थ्योरी दी है वो ड्रेन ऑफ वेल्थ की दादा भाई नौरोजी ने दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहला आंदोलन जिसने, है ना, जिसने ब्राह्मण वर्चस्व के खिलाफ निचली जाति का मुद्दा उठाया था, ठीक है ना। तो आंसर बताइएगा सभी लोग फटाफट से, इसमें सही जवाब क्या होगा सबको बताना है फटाफट। ओके, सबसे पहला आंदोलन जिसने, राइट, जिसने ब्राह्मण वर्चस्व के खिलाफ निचली जातियों के मुद्दे को उठाया था। गाइस आई थिंक काफी जो है ना पीछे चल रहा है इसमें, राइट। बट गाइस इसमें क्या आंसर होगा फटाफट से बताइएगा सभी लोग, आंसर क्या होगा इसका गाइस। देखिए सबसे पहले अगर देखा जाए ना, सबसे पहले अगर देखा जाए तो मेरे ख्याल से आप सभी ने ज्योतिबा फूले का नाम सुना होगा जरूर ही, ठीक है ना। ज्योतिबा फूले जो है सत्यशोधक समाज के संस्थापक माने जाते हैं, ठीक है ना, सत्यशोधक समाज के संस्थापक माने जाते हैं। और कहीं ना कहीं, है ना, कहीं ना कहीं सबसे पहले, है ना, सबसे पहले जो है वही इसके शुरुआती, है ना, शुरुआती पायनियर माने जाते हैं। हालांकि आप लोगों ने नाम सुना होगा, है ना, नाम सुना होगा कि सबसे पहले, है ना, सबसे पहले स्पेसिफिकली शेड्यूल्ड कास्ट के लिए, है ना, शेड्यूल्ड कास्ट के लिए आ, एक मूवमेंट स्टार्ट हुआ था। तो राइट, एक मूवमेंट स्टार्ट, उसका नाम मेरे ध्यान से उतर रहा है जस्ट, आप में से अगर किसी को याद हो, ये क्वेश्चन एक्चुअली यूपीएससी में पूछा गया था, वो वाला क्वेश्चन जो सबसे पहले मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, सबसे पहले एक बुक लिखी गई थी। लेकिन इसको एक आंदोलन का जो आंदोलन का जो रूप दिया जाता है, ये दिया जाता है सत्यशोधक समाज के द्वारा, ठीक है ना। सत्यशोधक समाज जिसकी संस्थापना जो है ज्योतिराव फूले ने की थी, ठीक है ना, ज्योतिराव फूले ने की थी। ओके, now sir Syed Ahmad ने किसकी स्थापना की अठारह सौ अट्ठासी में? देशभक्ति संघ यानी patriotic association, upper Indian Mohammedan association, राष्ट्रीय सम्मेलन नेशनल कॉन्फ्रेंस या मुस्लिम लीग की स्थापना की? बताइए फटाफट से, बताइएगा। देखिए इसमें सही आंसर क्या होगा भाई? पैट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ अट्ठासी में की थी उन्होंने, राइट। अठारह सौ अट्ठासी में पैट्रियाटिक एसोसिएशन, यूनाइटेड, है ना, यूनाइटेड इंडियन पैट्रियाटिक एसोसिएशन, ठीक है ना। ना आगे चलते हैं। महाराष्ट्र के समाज सुधारकों की पहचान करें जिन्होंने लोकहितवादी के उपनाम को अपनाया। लोकहितवादी किसे कहा जाता था भाई? लोकहितवादी किसे कहा जाता था ये आपको बताना है। ऑलराइट, और आपका समय शुरू होता है अब, बताइए फटाफट से। लोकहितवादी किसे कहा जाता था? गोपाल हरि देशमुख को कहा जाता था, गोपाल हरि देशमुख को कहा जाता था, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा ना। ओके ना, बिहार और उड़ीसा प्रांत के पहले उपराज्यपाल कौन हुआ करते थे? बिहार और उड़ीसा प्रांत के पहले उपराज्यपाल कौन हुआ करते थे? सभी लोग बताएंगे भाई फटाफट से। Guys, first deputy governor of the Bihar, okay, बताइए फटाफट से। आई थिंक आप सभी लोगों ने इसका आंसर ऑलरेडी पढ़ा होगा, आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा इसमें, राइट, आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि इसमें होगा आंसर कौन सा, राइट, राइट, जॉर्ज स्टुअर्ट बेली जो है सबसे पहले, राइट, सबसे पहले गवर्नर या डेप्यूटी गवर्नर या उपराज्यपाल जो है वो हुआ करते थे, ठीक है ना। नाउ मुस्लिम लीग बिल्कुल नहीं होगा 78 का आंसर, आप लोग थोड़ा सा गलत दे रहे हैं सर। नाउ किसे भारतीय भौतिकवाद पहला ज्ञात प्रस्तावक माना जाता है? Who is who are the following regarded as the first known proponent of Ajit Kesakamballi? तो गाइस इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा राइट, ध्यान रखिएगा, राइट, इसमें अजीत केश कंबली जिन्होंने जिन्होंने जो है सबसे पहले क्या किया, मटेरियलिज्म की बात की, राइट, मटेरियलिज्म की बात की। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन नाना साहब पेशवा के मंत्री और मुख्य सलाहकार थे? ओके, वाजिद अली शाह, अजीमुल्लाह खान, मौलवी अहमद शाह या अमरुल्लाह खान? क्या होगा इसका सही जवाब? इसका सही जवाब होगा Azimullah Khan, option number B Azimullah Khan. Okay, Azimullah Khan. Bengal में तिभागा किसान आंदोलन की मांग क्या थी? जमींदारों के हिस्से को फसल के आधे हिस्से से घटा करके एक तिहाई कर दिया जाए, ये मांग थी। किसानों को भूमि के स्वामित्व का अनुदान, क्योंकि वे भूमि के वास्तविक किसान थे। जमींदारी की प्रथा को जड़ से उखाड़ करके और दास प्रथा का अंत कर दिया जाना चाहिए, ये डिमांड थी। या सभी किसानों के ऋण को माफ कर दिया जाए, ये डिमांड थी। ठीक है, तो गाइस ध्यान रखिएगा, यहां पर सही जवाब क्या होगा कि जमींदारों के हिस्से को घटा करके एक तिहाई कर दिया जाए, one third, right, to the landlords, one third to the landlords. ठीक है, आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा, तिभागा आंदोलन। आदिवासी शब्द का प्रयोग पहली बार आदिवासी लोगों के लिए किसके द्वारा किया गया? Mahatma Gandhi, Thakkar Bappa, Jyotiba Phule, B R Ambedkar. Right answer Thakkar Bappa, जिनका नाम ए वी ठक्कर हुआ करता था और ये गुजरात के, राइट, गुजरात के ट्राइबल लीडर हुआ करते थे और संविधान सभा के सदस्य भी हुआ करते थे।
ठीक है ना। राइट आंसर क्या होगा? ठक्कर बप्पा, ठक्कर बप्पा। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जातीय सरकार का गठन कहां किया गया था? बलिया, नागपुर, सतारा, तामलुक। तो गाइस इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, तामलुक में। तो ध्यान रखिएगा कि तीन जगहों पर, कहां कहां पर? बलिया में, सतारा में और तामलुक में, इन तीन जगहों पर, इन तीन जगहों पर वर्ष 1942 से 44 के दौरान दौरान क्या किया गया? वहां पर एक राइट एक कार्यकारी विद्रोही सरकार की स्थापना, राइट, सरकार की स्थापना की गई। इसको अपन parallel government, right, parallel government या या प्रति सरकार के नाम से भी जानते हैं, प्रति सरकार के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किसने 1920 में कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष सत्र में महात्मा गांधी के असहयोग प्रस्ताव का समर्थन किया था? ठीक है ना, ये गूगल ने बिपिन चंद्र पाल को बीसी दोस्त कह दिया है। दरअसल में ये क्या होगा? बी यानी कि ध्यान रखिएगा, दरअसल में this is Bipin, okay, Chandra Pal, Chittaranjan Das, ठीक है ना, चितरंजन दास, मदन मोहन मालवीय, मोतीलाल नेहरू, ठीक है ना, मोतीलाल नेहरू, ओके। तो ध्यान रखिएगा इसमें, ध्यान रखिएगा इसमें कि यहां पर सही जवाब क्या होगा भाई? किसने सहयोग किया था? महात्मा गांधी के असहयोग प्रस्ताव का समर्थन किसने किया था? तो दरअसल में, है ना, दरअसल में याद रखेंगे इसका सही जवाब होगा, राइट, सही जवाब होगा चितरंजन दास। हालांकि बाद में, बाद में जो है मदन मोहन मालवीय भी समर्थन में आ जाते हैं और मोतीलाल नेहरू भी समर्थन में आ जाते हैं, ठीक है ना। लेकिन एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? चितरंजन दास होगा, ठीक है ना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संबंध में गांधी जी ने किस सत्र में यह कहा था, किस सत्र में यह कहा था कि गांधी मर सकते हैं लेकिन गांधीवाद जो है वो हमेशा के लिए रहेगा? ये बात गांधी ने कब कही थी बताइए sir. When did Gandhi say this? Gandhi ने यह बात कब कही थी कि गांधी मर सकते हैं लेकिन गांधीवाद जो है ये हमेशा रहेगा? बताइए।
मेरे ख्याल से अगर इसमें आप सिंपल सा गेस करेंगे, राइट, इसमें आप अगर सिंपल सा गेस करेंगे तो राइट आंसर क्या होगा इसका? इसका राइट आंसर क्या होगा भाई कि जब 1931 में गांधी जी को काले झंडे दिखाए जा रहे थे, याद करिएगा, तो उसी वक्त गांधी ने कहा था कि मतलब आप अगर चाहते हैं कि भाई है ना हमें खत्म कर दिया जाए, है ना, तो आप बिल्कुल खत्म कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं इतना जरूर जानता हूं कि भले ही मेरी मौत हो जाएगी, भले ही मैं डेथ हो जाऊंगा, लेकिन लेकिन क्या होगा, लेकिन गांधीवाद जो है वो जिंदा रहेगा, ठीक है, गांधीवाद जिंदा रहेगा, ठीक है ना। ना और नेशन इन द मेकिंग नामक पुस्तक के लेखक कौन है? राजा राममोहन रॉय, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, गंगाधर तिलक, सुभाष चंद्र बोस। दोस्तों बहुत आसान क्वेश्चन लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर क्या होगा? Option number B, Surendranath Banerjee, Surendranath Banerjee, right, okay, Surendranath Banerjee. Okay, next question पर आ जाते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया? ये तो यार कम से कम इतनी बार रिपीट हो चुका है, बट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फिर भी। महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? इसका right answer option number B, doctor B R Ambedkar या भीमराव रामजी अंबेडकर, ठीक है ना। तीनों गोलमेज सम्मेलन वैसे कब कब हुए थे तो ध्यान रखिएगा 1930 में, 1931 में और 1932 में, 30, 31 और 32 में, ठीक है ना। निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? Stafford Cripps, A V Alexander, A V Alexander. Google ने इनको ए वी सिकंदर कर दिया है, है ना, आप खुश हो जाइए जान करके। रेड क्लिफ या पैथिक लॉरेंस, राइट। तो गाइज इसका सही जवाब क्या होगा? इनका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है ना, Cyril Radcliffe, right, Cyril Radcliffe is the right answer. क्योंकि ध्यान रखिएगा ये दरअसल में बाउंड्री कमीशन के, है ना, बाउंड्री आयोग के या सीमा आयोग के अध्यक्ष हुआ करते थे, राइट, अध्यक्ष हुआ करते थे, ठीक है ना। तो बाकी तीनों लोग जो हैं वो कैबिनेट मिशन के सदस्य हुआ करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किस आंदोलन ने आईएनए को प्रोत्साहन दिया, ठीक है ना, या किस आंदोलन की वजह से इंडियन नेशनल आर्मी काफी ज्यादा काफी ज्यादा आगे बढ़ती है, पॉपुलर होती है? तो गाइस ध्यान रखिएगा, ऑप्शंस चार हैं, रॉयल इंडियन नेवी का विद्रोह, भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन या खिलाफत आंदोलन। तो इंडियन नेशनल आर्मी जो है इसकी स्थापना क्यों होती है दरअसल में, क्योंकि गांधी जी जो हैं, है ना, वो आंदोलन शुरू नहीं कर रहे थे और कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं हमें कह सकते हैं कि उसकी वजह से नेताजी सुभाष चंद्र बोस देश छोड़ करके चले जाते हैं, ठीक है ना। तो गाइज इसका सही जवाब क्या होगा? आंसर ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि अगर भारत छोड़ो आंदोलन नहीं होता तो भारत से ढेर सारे व्यक्ति आईएनए में शामिल होने के लिए वॉलंटियर बनकर के सामने नहीं आते, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं भले ही दोनों नेताओं के विचारों में मतभेद था, लेकिन दोनों के आंदोलनों ने मजबूत किया एक दूसरे के आंदोलनों को, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। नेताजी बोस के अधीन स्वतंत्र भारत के अनंतिम सरकार को जापान के अलावा कितनी अन्य सरकारों ने मान्यता दी? ठीक है ना, कितनी अन्य सरकारों ने मान्यता दी? देखो ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो आप उम्मीद कर सकते हैं कि आपसे एग्जाम में भी पूछा जाए, क्योंकि फिलहाल नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो है, है ना, इनके, इनसे जुड़ी हुई बातें काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो चुकी हैं, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो चुकी हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। ना तो ये चीज आप सभी लोगों को ध्यान रखना है, ये चीज आप सभी लोगों को ध्यान रखना है कि इसमें कितने देश ऐसे रहेंगे जिन्होंने मान्यता प्रदान की है। ओके, तो गाइज इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। आठ अन्य सरकारों ने, है ना, आठ अन्य सरकारों ने मान्यता प्रदान की। कौन कौन सी? जापान, जर्मनी, इटली, ठीक है ना, Croatia, Burma, Thailand, Philippines, okay Philippines, और एक और था मेरे ख्याल से शायद चाइना रहा था, मेरे ख्याल से चाइना होगा, ठीक है ना। तो बिल्कुल, तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, आठ अन्य, राइट, आठ अन्य सरकारों ने मान्यता प्रदान की, ठीक है ना। ना सुभाष चंद्र बोस ने दो आईएनए मुख्यालय स्थापित किए। कहां कहां पर दो आईएनए मुख्यालय स्थापित किए भाई? रंगून और सिंगापुर में, टोक्यो सिंगापुर में, ताइवान सिंगापुर में या मंचूरिया सिंगापुर में। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, रंगून और सिंगापुर में दो आईएनए मुख्यालय स्थापित किए। बाद में दोनों जो हैं वो कहां चले आते हैं? ये दोनों चले आएंगे कहां पर? पोर्ट ब्लेयर में चले आएंगे, पोर्ट ब्लेयर में चले आएंगे, ठीक है ना। ना रॉयल इंडियन नेवी यानी कि है ना जो शाही नौसेना थी, शाही भारतीय नौसेना का विद्रोह, उसके राइट, उसके हिंसक चरित्र के कारण किसके द्वारा निंदा की गई थी? It was condemned due to the violent character by Jawaharlal Nehru, Mohammad Ali Jinnah, M K Gandhi या सरदार पटेल। तो किसने निंदा की थी इसकी? इसकी निंदा महात्मा गांधी ने की थी, ठीक है ना। और मोहम्मद अली जिन्ना और सरदार पटेल इन दोनों के इनके आश्वासन पर, इनके आश्वासन पर रॉयल इंडियन नेवी का जो विद्रोह था, ठीक है ना, ये विद्रोह जो है, राइट, ये विद्रोह जो है क्या किया गया, इसको है ना, समाप्त किया गया, ठीक है, समाप्त किया गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बॉम्बे के बाद दूसरे एक स्थान पर रॉयल इंडियन नेवी विद्रोह का एक प्रमुख केंद्र कौन सा था? यानी कि मुंबई के अलावा और कौन सा प्रमुख केंद्र था भाई? तो ध्यान रखिएगा, मुंबई के अलावा एक और दूसरा प्रमुख केंद्र कौन सा था? कराची था, कराची था, ठीक है ना। में भी असर पहुंचेगा, लेकिन कराची जो है ये मुंबई के साथ एक दूसरा, दूसरा प्रमुख केंद्र हुआ करता था, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन की सिफारिश नहीं थी? कौन सी कैबिनेट मिशन की सिफारिशों में शामिल नहीं था? भारत का एक संघ होना चाहिए, दो डोमिनियन स्थापित किए जाएंगे, एक संविधान सभा की स्थापना की जानी चाहिए, केंद्र में एक अस्थायी सरकार की स्थापना की जाएगी, ठीक है। तो गाइस इसमें आपको याद रखना है कि कैबिनेट मिशन की सिफारिशों में आप सबको पता होगा कि ये जैसे अगर आप इंडिया मानिए और इस प्रकार से मानिए तो यहां पर ए बी सी इस प्रकार से कैटेगराइज किया गया था। इसमें नॉर्थ वेस्टर्न मुस्लिम मेजॉरिटी का इलाका, इसमें नॉर्थ ईस्टर्न मुस्लिम मेजॉरिटी का इलाका, ठीक है ना, ये दोनों अलग से रहेंगे और सी एक अलग से रहेगा, और इन तीनों को मिलाकर के एक, एक लूज फेडरेशन की स्थापना की जाएगी, ठीक है ना। लूज फेडरेशन यानी ढीला ढाला परिसंघ बनाया जाएगा। तो इस सब चीजों को देख करके राइट, इन सब चीजों को देख करके कैबिनेट मिशन ने सिफारिश की थी। कहीं पर भी ऐसा नहीं बोला था कि दो डोमिनियन बनेंगे। ये दो डोमिनियन वाली बात आती है इंडियन इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस एक्ट या कहें तो माउंटबेटन प्लान के अंतर्गत आती है, माउंटबेटन प्लान के अंतर्गत, ठीक है ना। नाउ ओके, रियासतों को या तो भारतीय संघ या पाकिस्तान में शामिल होने या स्वतंत्र होने की अनुमति दी गई थी, किसके द्वारा? भारत सरकार अधिनियम के द्वारा, वेवेल योजना के द्वारा, माउंटबेटन योजना के द्वारा, भारत सरकार की स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, भारत की स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा। गाइज योजना में शामिल था, है ना, शामिल इसमें था, पर ये कोई, ये कोई एक्ट तो नहीं था, है ना, ये कोई एक्ट तो नहीं था, तो इसीलिए आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। इस बात का ध्यान रखना है आप सभी को, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का गठन उन्नीस सौ छियालीस में किसके प्रावधानों के तहत किया गया था? तो गाइस क्या होगा इसका सही जवाब? वेवेल योजना, कैबिनेट मिशन योजना, माउंटबेटन योजना, भारत का स्वतंत्रता अधिनियम। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा, राइट। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान सभा का गठन उन्नीस सौ छियालीस में किया गया था, जिसके लिए, जिसके लिए मुस्लिम्स, ठीक है ना, नॉन मुस्लिम्स, इन कैटेगरीज में सीट्स डिवाइड किए गए थे, ठीक है ना। उन मुस्लिम्स के लिए रखा गया था कुल मिलाकर के कितनी सीटें, तो ध्यान रखिएगा अठहत्तर सीटें मुस्लिम्स के लिए रखी गई थी, राइट। एंड uh, इसके अलावा अगर देखा जाएगा तो दो सौ चौदह सीट्स जो है ये रखी गई थी नॉन मुस्लिम्स के लिए, और uh, इसके अलावा तिरानवे सीट्स जो है, है ना, ये रखी गई थी प्रिंसली स्टेट्स के लिए। किसके लिए? प्रिंसली स्टेट्स के लिए। और चार सीट्स रखी गई थी किसके लिए? चार सीट्स रखी गई थी आपके चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस यानी कि मुख्य कमिश्नरी प्रांतों के लिए। तो अठहत्तर और दो सौ चौदह आप जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा दो सौ बानवे प्लस 93 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, है ना, तीन सौ पचासी प्लस फोर जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ नवासी। तो ये कुल मिलाकर के तीन सौ नवासी सीटें हुआ करती थी, ठीक है, तीन सौ नवासी सीटें हुआ करती थी संविधान सभा में। क्रिप्स मिशन प्रस्तावों के बारे में कथनों पर विचार करें। इसने मुस्लिम लीग द्वारा अलग पाकिस्तान की मांग को सिरे से खारिज कर दिया। इसने प्रस्ताव दिया कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद एक संविधान बनाने वाली संस्था की स्थापना की जाएगी।
कौन सा सही है? वन, टू, बोथ, नन। तो दोस्तों सिरे से खारिज नहीं किया, बल्कि अप्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से स्वीकार किया, परंतु प्रत्यक्ष में इनकार किया। ठीक है, इनकार किया। मतलब ये देखा जाए कि इसमें एक तरफ तो बोल रहे हैं कि नहीं ऐसा कोई डायरेक्ट प्रोविजन लिखा नहीं था, लेकिन फिर भी ये भी बोल रहे हैं कि जो संविधान में, संविधान सभा के बैठक में शामिल नहीं होना चाहते, निर्माण में शामिल नहीं होना चाहते, वो अपना अलग ग्रुप बना करके अपना अलग संविधान बना सकते हैं। इस प्रकार के प्रावधान भी किए गए थे। तो दैट मीन्स इनडायरेक्टली तो सपोर्ट कर रहा था, लेकिन हाँ ये जरूर कहा कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद संविधान बनाने वाली एक बॉडी की स्थापना की जाएगी जिसमें सिर्फ इंडियन होंगे। तो राइट आंसर क्या होगा, सही कौन सा है? Option number B, only two is correct. इसका आंसर ऑप्शन बी। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत छोड़ो आंदोलन की शुभारंभ की पूर्व सत्या पर, पूर्व संध्या पर महात्मा गांधी ने क्या कहा? सरकारी सेवकों से इस्तीफा देने के लिए कहा, सैनिकों को अपनी पोस्ट छोड़ने के लिए कहा, या रियासतों के राजकुमारों से कहा कि वे अपने लोगों की संप्रभुता को स्वीकार कर लें। तो दोस्तों सही कथन इसमें से होगा ना तो एक, ना तो दो, बल्कि तीन। सिर्फ उस वक्त किसी से इस्तीफा देने के लिए नहीं कहा, किसी को यह नहीं कहा, राइट, किसी को यह नहीं कहा कि आप अपनी पोस्ट छोड़ दीजिए या कुछ भी। सिर्फ रियासतों के राजकुमारों से कहा कि भैया अब बहुत हो गया है, अब आप लोगों को भी चाहिए कि अपने यहाँ की जनता के डिमांड को समझिए और उनको पब्लिक को एक्सेप्ट करिए अपने सोवरीन के तौर पर, राजशाही खत्म करिए, लोकतंत्र इंट्रोड्यूस करिए। ठीक है, तो गाइज उम्मीद करता हूं कि काफी सारे हिचकोलों के बाद फाइनली हमारी नैया जो है वो किनारे पर पहुंच जाएगी। ऐसा आपके साथ जो है थोड़ा पहले तो कभी नहीं हुआ, बट मैं उम्मीद करता हूं कि इतना सारा आपने पेशेंस दिखाया है, इतने सारे आपने सब्र का परिचय दिया है, तो ऐसा ही पेशेंस और इसी प्रकार का परसिवरेंस आपको परीक्षा में दिखाना है। All the best to each and every one of you, जो भी इसको देख रहे हैं या देखेंगे उन सभी के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं परीक्षा के लिए। और उम्मीद करता हूं गाइज कि हम लोग प्रीलिम्स के बाद मिलेंगे आप सभी के बेहतर है ना अटेम्प्ट्स के बाद, और मेंस की तैयारी साथ में की जाएगी। आपकी तैयारी मेंस के लिए करवाना हमारी जिम्मेदारी रहेगी और सिलेक्शन आपका ये आपके लिए और हमारे लिए उतनी ही ज्यादा गर्व की बात रहेगी। तो मिलते हैं हम लोग फिर अगले सेशन में, जैसे ही जब भी अगला सेशन आपके लिए लेकर आएंगे तो आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा ये वीडियो लाइक नहीं किया है या सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो प्लीज डू इट. आपके लिए बहुत ही यूजफुल सीरीज और बहुत सारी यूजफुल क्लासेस हम लेकर के आते रहेंगे। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Take care everyone, bye bye, thank you.